नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल everything hindi पर आपका। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं Binance की लॉन्च पैड पर एक नया टोकन अनाउंस हुआ है उसके बारे में, और ये टोकन है Santos फुटबॉल क्लब का फ़ैन टोकन। तो फ़ैन टोकन Binance की लॉन्च पैड पर कई सारे लॉन्च होते रहते हैं, और इस फ़ैन टोकन में क्या कुछ खास है, कैसे आपको इसके साथ अच्छा मैक्सिमम रिटर्न लेना है, कैसे आपको स्टेकिंग करनी है, क्या कुछ ये टोकन की टोकनॉमिक्स है, उन सब के बारे में इस वीडियो में जानते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं हूं अजय और आज हम लोग बात करने वाले हैं Binance का 26वां जो लॉन्च पैड है उस पर एक नया टोकन अनाउंस हुआ है लॉन्च होने के लिए। तो Binance अक्सर अपने लॉन्च पैड पर टोकन लॉन्च करता है, लेकिन इस टोकन में क्या कुछ खास है? इस टोकन में खास ये है कि एक फ़ैन टोकन है, यानी कि जो Santos फुटबॉल क्लब की टीम है उनका ये टोकन है, और ये टीम है ब्राज़ील की, ब्राज़ील की फुटबॉल टीम है, उनका अपना खुद का Binance ने टोकन बनाया जो कि Binance की ही स्मार्ट चेन पर पई है। इसकी टोटल सप्लाई की अगर हम बात करें तो 30 मिलियन टोटल सप्लाई है। Binance ने रिवॉर्ड के रूप में 1.5 मिलियन टोकन को रिवॉर्ड के रूप में लॉन्च पैड पर जो आप स्टेकिंग करेंगे तो उसमें रिवॉर्ड देगा, और साढ़े चार मिलियन के आसपास इसकी टोटल सप्लाई सर्कुलेट की गई इनिशियली, और जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे मार्केट में सर्कुलेशन के लिए बढ़ाई जाएगी। तो अब यहाँ पर ख़ास बात क्या है? खास बात यह है कि इस टोकन में क्योंकि Binance अपने फ़ायदे के लिए, क्योंकि वो फुटबॉल टीम है, तो फुटबॉल टीम जब खेलेगी कोई भी गेम तो उनकी जो ड्रेस है उस पर Binance का लोगो होगा। तो Binance का अपना इधर से यूज़ निकल रहा है, उनका जो टीम है उनका फ़ायदा ये निकल रहा है कि उनका एक टोकन बना जा रहा है Binance पर। Binance पर एक बड़ी बात है। तो अब यहाँ पर आपको कैसे मैक्सिमम रिटर्न लेना है इस टोकन से, वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले स्टेकिंग इसमें है। कोई भी Binance पर लॉन्च पैड पर आता है तो स्टेकिंग के लिए आपको दिया जाता है। तो स्टेकिंग के लिए आपको क्या करना है, 27 नवंबर से ये स्टेकिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो आपके वैलेट में अगर BNB है या BUSDT है, अगर USDT भी है तो USDT को कन्वर्ट कर लेंगे ईजिली, मतलब USDT cell करेंगे BUSDT बन जाएगा, उसको जाके स्टेक कर सकते हैं अगर वो फ्री पड़ा हुआ है तो। तो उससे फ़ायदा ये मिलेगा कि हर दिन आपको कुछ ना कुछ रिवॉर्ड में मिलता रहेगा। उसके बाद अब ये जब ये क्योंकि एक दिसंबर को लॉन्च होने वाला, तो एक दिसंबर को ये पब्लिकली सेल के लिए अवेलेबल होगा। सबसे पहले Binance पर अवेलेबल होगा, साढ़े ग्यारह बजे डायरेक्ट सेल के लिए आएगा। मतलब इसमें कोई आ, वो कमिट वगैरह वाला सिस्टम नहीं, इसमें सीधे 27 नवंबर से स्टेकिंग कर सकते हैं BNB या BUSDT, simple सा है। बाकी क्योंकि फ़ैन टोकन है तो इसका परफॉर्मेंस कुछ ऐसा अच्छा नहीं होता है कि जिसमें मतलब इनका कोई यूज़ केस नहीं होता है वैसा बड़ा, जैसा कि किसी एक फंडामेंटल कॉइन का होता है। यहाँ पर क्योंकि टीम है तो टीम जब जब फुटबॉल गेम खेलेगी, जब जब उनकी इवेंट होंगे तब तक इस टोकन का प्राइस बढ़ेगा। अभी क्योंकि Binance की लॉन्च, Binance पर ये लिस्ट होने जा रहा है तो इस समय तो अच्छा पंप मिलेगा क्योंकि वर्ल्ड वाइड लोग इसको खरीदेंगे, काफ़ी अच्छा पंप होगा क्योंकि काफ़ी सारे लोग इसको जब खरीदेंगे तो काफ़ी अच्छा पंप होगा। और अगर आप भी इसको खरीदने के लिए सोच रहे हैं तो थोड़ा सा सावधानी रखिए, क्योंकि जब Binance पर कोई भी नया टोकन टोकन <laughs> लॉन्च होता है तो उस समय क्या होता है, काफ़ी अच्छा पंप लेता है। उस समय किसी भी टोकन में जब वो Binance पर सबसे पहली बार लॉन्च होता है पब्लिक सेल के लिए तो इतनी ज़्यादा वोलेटिलिटी होती है, तो उस समय किसी उस ऐसे टोकन में एंट्री लेना रिस्की होता है, क्योंकि बहुत सारे नए नए लोग होते हैं और उस समय उनको लगता है कि टोकन तो मेरे सामने सामने बढ़ा जा रहा है, तो अभी क्यों ना खरीद लूँ, और जैसे ही वो लोग एंट्री लेते हैं वो थोड़ा सा ऊपर बढ़ के वापस से ज़्यादा डाउन हो जाता है। तो इस तरीके से लोगों का पैसा फंस जाता है। तो आप अगर पहली बार ये इस तरीके का वीडियो देख रहे हैं या पहली बार वो एक दिसंबर को जब ये पब्लिकली सेल के लिए आएगा, तो ये सारी चीज़ आप सिर्फ पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं कि देख सकते हैं क्या कुछ पॉसिबिलिटी होती है Binance की, क्या कुछ स्ट्रेंथ है। तो मैं यही कहूँगा क्योंकि उस समय ट्रेडिंग अब अवॉइड कीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्राइस में अप डाउन होता है। बाकी आप मैक्सिमम रिटर्न लेने के लिए अपने बी यू एस डी टी या बी एन बी को स्टेक कर सकते हैं, और जो स्टेकिंग से मिले, क्योंकि उस समय प्राइस जिस वक्त ज़्यादा मिले उस समय उस, उस टोकन को आप सेल करके अच्छा रिटर्न भी ले सकते हैं। तो ये सारी तरकीब है जिससे आप मैक्सिमम रिटर्न ले सकते हैं इस टोकन से। बाकी खरीदने के लिए हो सके तो अवॉइड कीजिए, क्योंकि उस समय प्राइसेस बहुत ज़्यादा अप डाउन होते हैं। तो प्राइसेस में काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन होते हैं, क्योंकि Binance पर पहली बार ये बाय सेल के लिए आता है। तो दोस्तों ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और स्कैमर से बच के रहिए। किसी को भी पैसा मत भेजिए। इधर कुछ दिनों से कुछ लोग मैसेज कर रहे थे कि हमने पैसा भेजा, तो ऐसा अगर आप करने जा रहे हैं या करने वाले हैं तो मत कीजिए। कोई भी सोशल मीडिया पे हमारे अगर आपको जुड़ने का मन है तो डिस्क्रिप्शन में link है, वहाँ से जुड़िए। हर जगह का जो यूआरएल है वो एवरीथिंग अजय है। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए।